लाइफ में आशावादी रहना कितना important है और जब दो लोग मिलते हैं तो एक दूसरे के action से वो एक दिस्टरों को inspire करते हैं अच्छे लाइफ चीने का तरीका वो एक दिस्टरों को बताते हैं इस message के साथ आज की movie आती है आज की movie में cast away on the moon ये 2009 की Korean movie आपको मैं explain करने वाला ये Korean love story है और इसकी I'm Dividing 8.1 है सुसाइट करने का एक फैल attempt करकर ये आदमी किस तरह से जंगलों में रहता है और फिर इसका life में क्या change आता है ये हम इस movie में देखेंगे तो चलिए शुरू करते हैं movie स्टार्ट होती है और वहाँ एक breach हमें दिखाया गया है इस breach पर हमारा main character खड़ा होता है इसका नाम हम James रखेंगे James ने अमनी credit card company को call किया होता है उनसे उस पर कितना debt है ये वो पूछ रहा होता है उस पर बहुत सारा करज़ा होता है James बहुत ही depressed होता है और जीने के लिए उसके लिए कुछ भी बचा नहीं होता तो इसलिए अब वो पानी में खूच जाता है जब इसकी हाँ खुलती है तब ये शोर पर आ चुका होता है जब वो उटता है और आसपास देखता है तो खुच से ही कहता है कि वो ढंग से मर भी निकले ये वो एक वे ढूंड रहा होता है वो गोल-गोल घुमता है और जहां गया था वही वापस आ जाता है ये एक छोटा सा आइलेंड होता है शीटी की बीच में ये आइलेंड होता है और आसपास पूरी नदी होती है नदी पार करकर अगर उसे शीटी में जाना होगा तो यह ज़्यादा distance नहीं है पर James को तेरना नहीं आता अब इसे problem है तो रात में वही सो जाता है जब सुभा होती है तो एक boat उसे दिखती है उसे वह हाथ देने लग जाता है एक tourist boat होती है तो tourist को लगता है कि मुझे wave कर रहा है तो वो भी wave कर देता है यह boat फिर आगे चली जाती है James पर एक काठी लेता है और किनारिक की sand होती है उस पर लिखता है कि help यह उसे बहुत stupid लगता है क्योंकि वो city की middle में होता है यह cast away movie की तरह होता है तो उसने यह देखी होती है तो इस वे amazing लगता है अब वो decide करता है कि वो किसी को call करेगा और उनसे help मांगेगा वो police को call करता है police को बताता है कि मैं city के बीच में एक deserted island में हूँ यह सुनकर police को believe नहीं होता क्योंकि यह इसकी location नहीं बतावाता police फिर phone रख देती है next call यह फिर अपनी girlfriend को कहती है next call फिर अपने girlfriend को यह करता है उसकी girlfriend कहती है कि मैं और तुमारा जो भी सब relationship थी अब सब कुछ खतम हो चुकी है तुमें भी मुझे अब छोड़ देना चाहिए मुझे please फिर से call मत करना यह कहे कर इसका call वो काट देती है James को एक कोई friend नहीं होती उसके कुछ family नहीं होती वो किसी और को call भी नहीं कर सकता फिर उसे एक daily marketer का call आता है यह उसे कुछ sale करना चाहते है यह उसे बताना चाहता है कि मैं एक island पर हूँ वहाँ पर मुझे help की जरूरत है पर daily marketers किसी की भी नहीं सुनते और उसको यह offer बता ही दे रहे होते है यह बताते बताते फोन की battery खतम हो जाती है अब James के पास कुछ option नहीं रहा तो तेरने की कोशिश करता है वो अपने आप से कहता है कि वो एक कर सकता है motivate अपने आपको करता है और पाने में खुच जाता है जब वो डूबने लग जाता है तब उसे flashback आने लग जाते है इसमें first flashback हमें जो दिखाया गया है यह उसका फादर का है उसके फादर उसे पोलते है कि तुम बाकी बच्चों की तरह क्यों नहीं तेह सकते यह जब उसके फादर उसे कहे रहे है तो वो swimming pool में डूब रहा है ऐसा उसे लगता है Nixon में भी job intro चल रहे होती है और वो swimming pool में ही डूब रहा होता है इसके जो entrance exam थी उसके जो score थे वो भी बहुत कम थे और पीछले company में वो job नहीं कर बाया Nixon में फिर उसकी girlfriend में दिखती है वो से बोल कर जाती है कि तुम्हारे life में सब कुछ गलत था पर इसका गुसा तुम मुझ पर निकाल रहे थे यह सही नहीं था इसलिए वो चली गई थी अब last चीज जो आती है वो loans क्यों थी है यह गाना गार होते है और अब यह डूपता चला जा रहा है ऐसा उसे लगता है इस scene का इस movie के लिए बहुत ही ज़ादा significance है उसके father जो थे इसे हमेशा कुछ लड़कों से compare करते रहती थे वो पड़ाय में भी उतना अच्छा नहीं था फिर भी उसे drop करना बड़ा और इसमें वो डूपता चला गया उसके life में किसी ने भी उसे accept नहीं किया था वो जैसा था वैसा किसी ने भी उसे नहीं देखा था और यह अपने आपको भी यह बता नहीं पाया कि किस चीज में वो सही है किस चीज में वो गलत है जब हो relationship में गया तो emotional support अपनी girlfriend से उतना अच्छे से नहीं रह पाया इसलिए उसकी girlfriend भी उसे छोड़ कर चलिगी जब वो financial problems में आ तब उसने loan ली लिया इस loan के problem ने उसकी life तबाह करने में एक last strike दे दी अब हमें फिर से James किनारे पर आ गया है यह दिखता है वो जंगल में आता है अपने tie को बान देता है और इससे वो suicide करने वाला होता है जब वो यह suicide कर रहा होता है तो civil defense corp यह पूरी city को potz कर देते है किसी को वो हिलने का allowed नहीं होता यह एक security drill होती है एक साल में यह दो बार करते है जेम्स एक impulse में होता है और suicide करने वाला होता है पर इसके alarm से वो अपना mind change कर देता है वो कहता है कि मुझे suicide करनी है मैं कभी भी कर सकता हूँ इससे फिरे toilet आती है और toilet करने के लिए वो चला जाता है वहाँ उसे एक beautiful fool दीखता है जब वो चोटा था तो यह full खाता था इससे अब भूग भी बहुत सारी लगी है तो यह इस full coat टेस्ट करता है वो कहता है कि बहुत दीन गुजर गए इसे खाते हुए यह इतना sweet है कि मुझे रोना आ सकता है और सच मुझे यह रोने भी लग जाता है इसे पानी की वैस लगती है तो नदी का ही पानी पी लेता है अब बहुत ही भूग लगी होती है तो वहाँ mushroom उसे दिखते है यह जो mushroom है poisonous हो सकते है वो अपने आपसे कहता है कि मुझे मन नहीं यह खा कर भी में मर सकता हूँ यह खा लेता है पर यह कोई poisonous वगरा नहीं होते थोड़ी धेर बाद वो अपने लिए आग बनाना चाहता है तो लकडी को गिसता है टॉम हैंक्स की कास्ट अब मुविय में दिखाया गया था कि वो लकडी को गिसता है और आग जनरेट करता है पर यह कर नहीं बाता वो कहता है कि यह सब जूटे फिर वो एक सिगरेट जलाता है और उसके पास अब लाइटर भी है यह भी हमें दिखता है वो सिब टैम पास करने के लिए कर रहा होता है अपना वालेट फिर वो दिखता है उसमें जो भी सब cards वगरा होते हैं वो सब वो fake देता है उसे अब इन सब चीज़ों की जरुरत नहीं है उसे जो भी खाने को मिले वो खा रहा है नदी का पानी पी रहा है उसे अपने आपको warm रखने के लिए fire भी है अब उसे world से कुछ भी नहीं चाहिए तो शोर के पास वो आता है और world को finger देता है इस island पर एक duck के shape की एक खराब हुई हुई बोट होती है इस बोट को खिशते खिशते एक जगा पर वो लेकर आता है फिर हो हमसे कहता है कि मैंने बहुत सालों तक मेरा house पाई करने के कोशिश की थी पर मैं कभी करनी पाया आज मैं इस duck को अपना house बना रहा हूँ अब James को अपने body के लिए protein की भी जरूरत है तो इसलिए fish पकरनी कोशिश करता है पर ये भी करनी पाता इस island पर swans होते है इसको माननी कोशिश करता है पर वो भाग जाते है फिर mushroom खाकरी उसे गुजरा करना पड़ता है एक stick लेकर fish को पकरना जाता है पर ये stick उसके पेर में ही घुश जाती है जाड के उपर burst ने अंडे दी होते है पर जाड पर भी वो चड़ नहीं पाता जाड पर वो चड़ रहा होता है तो burst उस पर dirty कर देते है ये dirty हो चुका है तो इसलिए अपने health हो धो रहा होता है पर इसे shampoo की bottle मिली थी इससे वो अपने बालों को shampoo करता है जब इस shampoo के chemicals पाने में मिक्स हो जाते है तो इससे जो fish होते है वो मर जाते है ये तेर कर उपर आ जाते है फिर ये fish को लेता है और अब इसकी party करता है फिश के जो lepter होते है तो कुछ कब उतर ये खाते है chemicals खाकर fish मरे थे तो ये chemicals ही इस birds में भी चले गए है तो ये भी मर जाते है इसे और भी खाना अब मिल चुका है ये birds, fish ये बहुत जादा delicious थे ये वो कहता है ये फेक grass पे, फुलों के बीच में, सोया हुआ हमें दिखता है वो कहता है कि अब बहुत ये भोर उच्चुका हो इतना जादा boredom बहुत ही अच्छा है ये अब बहुत ही peaceful महसुस करता है अब next scene आता है और इस movie का एक नया character हमें introduce हुआ है ये लड़की इसका नाम हम रोज रखेंगे हमें फिर इसका room दिखता है ये जो room होता है, बहुत गंदा होता है और बहुत सारी चीज़े यहाँ पड़ी हुए होती है वो जो खाती है, वो भी यहाँ पड़ा होता है उसके कपड़े वेगरा सब कुछ गार पेज यही पड़ा होता है इसके ही room में फिर ये हमें एक computer screen पर दिखाए गई है ये हमसे कहती है कि internet पर मैं कुछ भी बन सकती हूँ उसके एक website होती है, जिस पर वो blogging type अपने images डालती है वहाँ comics पर अपने काम करती है इसका कहने का मतलब होता है ये हमेशा internet से अलग-अलग photos निकालती है और photoshop करकर अपनी image पर वो लगा देती है अपनी site पर वो upload कर देती है वो कहती है कि मज़े जो भी अच्छा रगता है वो मैं कर सकती हो मुझे अगर परस अच्छी लगी तो मेरे life में इसे डाल सकती हो ये सब online ही है पर फिर भी इसे satisfaction देता है हम जब इसे नजदीक देखते है तो इसके forehead उपर जला हुआ निशान होता है इसके साथ कुछ हास्ता हुआ था और उसके बाद से वो इस room से गई ही नहीं है इसकी मदर घर से बहार जाती है तो उसे कहे कर जाती है कि उसने उसके लिए बहुत सारा खाना बनाया है ये उसकी मदर से इसकी family से भी बात नहीं करती है इसकी मदर जब चली जाती है तो फ़ खाना वो ले रहे थी है यह फिर हमें कहती है कि 3 साल हो गए फिर भी मेरे रूम से बाहर नहीं गई उसका शेडूल फिर हमें कहती है वो कहती है कि मैं उठती हो और फिर में steps लेती हो उसके पास एक walking machine होती है जिस पहर वो अपने health का खैयाल रखती है वो भी breakfast करती है और इसके बाद फिर से चलती है वो अपने computer में काम करती है काम करने के बाद फिर से specified package जो food होते हैं उसमें इसे इक खाना खाती है इसके बाद फिर से exercise करती है और रात में भी exercise करकर सोती है रात में इसे एक hoppy होती है जिससे वो तारे दिखती है उसे moon बहुत ही पसनाता है क्योंकि वो अकेला होता है जिस तरह से यह अकेली है इसी तरह से moon भी अकेला है इस TV में एक वीडियो लगा थी है और फिर वो सोजाती है हमने पहले दिखा था कि Civil Defense Golf जो होता है वो पूरी City को freeze कर देता है उसी तरह से आज भी ए City freeze हो चुकी है तो रोज को ए City देखना आच्छा लगता है यह साल में दो बार आता है तो अपनी खिड़के को खोल लेती है और City को देखती है ऐसे उसे देखना पसंद नहीं आता क्योंकि बहुत सारे लोग वा होते है अब वहाँ कोई भी लोग स्टीट पर नहीं दिखते और वो City को peacefulी देख सकती है वो वीश करती है कि इसी तरह से पूरा वर्ल्ड फ्रीज हो जाए जब वो City को देख रही होती है तो James जिस आइलन पर रह रहा है इसको भी यह दीखती है James जब सुर्साइड कर रहा था यह वही पल है तो इसे वो देख लीती है इसे वो डर जाती है और अपने कैमेरी से दूर हो जाती है रात में जो वो सोने के ट्राइ करती है वो सो नहीं पाती है उसने जो देखा है उसे भूलने पाती है रात में वो फिर से आइलन में देखती है और James को ढूंडती है इस बार James वर्ल्ड को फिंगर दे रहा होता है रोज कहती है कि यह अलग ही प्राइणी है इसे बहुत ही अम्यूजिंग लगता है जेम्स जो भी करता है तो इसकी वो फोटो निकालती रहती है उसे हमेशा देखती रहती है जेम्स जो भी प्रोग्रेस कर रहा था है तो यह सब वो हर रोज देखती है फेसा में James दिखाया गया है और आइलन पर जो भी चीज़े मिलती है इससे वो एक गोल्फ की बैट और पॉल्ट बना लेता है इससे वो खेल रहा होता है तभी उसे एक बड़ी शिप दिखती है अगर इस शिप को James दिखाया तो उसे help करने के लिए आ सकते है और उसे ये नहीं चाहिए है उसके जो life है ये यहाँ बहुत ही बिस्फुल है और अब यहाँ से उसे नहीं जाना इसलिए अब इस शिप से वो छुप जाता है जंगल में चलते चलते उसे एक गुरापर दिखता है ये एक black bean noodles का होता है ये उसे open करता है पर उसमें noodles नहीं होती तो उसे एक उसके मसाले का pack मिल जाता है इसके cover पर noodles की image होती है इस cover को जब दिखता है तब उसका आप मन करने लग जाता है कि ये noodles उसे खाने है हमसे कहता है कि एक noodles के bag ने मुझे लाल सा में डाल दिया है यह इससे obsessed हो जाता है यह जो bag होता है इसको सुंगता है जब सोता भी है तो इसके ही सबने उसे आते है अब उसे लगता है कि इस island बेभी वो noodles बना सकता है उसके आसपास जो भी सब plants होते है उन मेंसे वो grains वेगरा निकालता है और इससे वो try करता है पर वो करनी बाता जब वो रात होती है तो regret करता है वो सोचता है कितनी बार life में मुझे यह noodles खाने को मिला था पर मैं हर बार नहा कहे देता था छोटा होता है उसकी माँ उसे खिला दी है फिर वो ना कहता है अपने फ्रेंड के साथ वो बाहर जाता है तब वो आलग flavor की noodles लेता है हमारी life को किस तरह से हम granted लेते है इसका यह best example है जो चीज़ हमारे सामने होती इसका importance हमें कभी भी भी नहीं होता अब वो हार जाता है और जो मसाले का packet था उसे वो देखता है वो सोचता है कि अगर वो इसे खा ले तो इसी craving मीट सकती है पर अपने आपको रोक लेता है वो जब सोया होता है तब उसे कभूदर के आवाज आती है उसे फिर idea लगती है वो कहता है कि यह जो कभूदर है यह seeds वेगराई खाते है और यह इसको digest नहीं कर पाते है कभूदर कि जो भी सब टट्टी होती है तो इसमें उसे बहुत सारे seeds मिल सकते है इसे अब वो scrap करने लग जाता है इसे scrap अपने credit card से करता है वो किता है कि इस तरह से credit card ने मुझे help की अब वो इस सब टट्टी को gather कर लेता है और इसके farming करने वाला होता है यह अब सोचने लग जाता है कि कहा वो farm कर सकता है एक ideal जगा और रोनने लग जाता है उसे land फिर मिल जाती है और फिर उसे लगता है कि हमें fertilizer की भी जरूरत पड़ेगी वो जो poop करता है इससे वो fertilizer की तरह use कर सकता है वो कहता है कि मुझे हम healthy पड़ेगा इसे मैं बहुत सारा fertilizer ready कर सकता हूँ वो जब यह field ready करना होता है तो वहाँ से उसे बहुत सारे पटार उठाने पड़ते है इसमें उसे बहुत ही मेनत लगती है वो कहता है कि जुरासिक पार्क में mosquito से उसने dinosaur बनाया था उसके chances जाता थे वो demotivate field करता है पर वो हार नहीं मानने वाला होता है वो कहता है कि मेरे पास बहुत सारा टाइम है मैं और भी क्या करूंगा यह काम करको रूब बहुत ही स्वेटी हो जाता है यह स्वेट जो बोशने लग जाता है तो वो अपने स्वेट को ही test करता है वो खुद salt generate कर रहा है इस अवसे लगता है और उसके बाद अपने आपको चाटने लग जाता है उसका जो suit था इसे अपने prans को बचाने के लिए एक पुदला बनाता है वो कहता है कि यह suit हमें पुदला ही बना देता है यह जब शान्ति से बेटा हुआ होता है तब इसे realize होता है यह जब सब वो कर रहा है यह hopeful है इसल इसे alien लगता है वो कहती है कि क्या मैं इसके world को join कर सकती हो क्या मुझे invite करेगा इसे अब jam से बात करने का बहुत ही मन करने लग जाता है यह रात में अपने घर से निकलती है अपने face वगरा को सब इसने cover कर लिया आता है security card को भी वो distract करती है और वहाँ से चली जाती है आसरी दिन फिर वो camera से देखने लग जाती है जेम्स को यह note मिली या नहीं यह वो wonder करती है इसके बाद तीन महेने गुजर चुके है जेम्स जो है अब वो master हो चुका है इस nature में अची तरह के से उप रह सकता है fishing के से करनी है यह उसे अब पदा है जाट पर चड़कर अंडे कैसे निकालने है यह भी उसे अब आने लग गया है वो fish अंडे खाते हुए में दीखता है और उसके पास जो salt होता है यह उसका sweat होता है इस sweat इस bottle में वो भरकर रखता है और इस bottle को चीड़कता है जब भी उसे salt की जरूरत होती है तीन महेने गुजर गये है और जब वो field मे आता है तब उसे एक जोटा सा crop दिखता है इसे देखकर बहुत ही खुशी होती है और इसे अब उसे protect करना है इसलिए तूटे हुए काच की bottles विगरा वो ढूडने लग जाता है जब वो जंगल में घुमता है तब रोज का उसे message मिलता है इसमें hello लिखा होता है फिर वो river की शोर तक आता है और जिस पर उसने hello लिखा था वो wonder करता है कि ये कौन होगा अपने suit से वो पूतला बना होता है उससे वो बाते करता है वो कहता है कि मुझे कोई देख रहा है ये कौन हो सकता है ये वो wonder करता है वो शोर पर एक stick से message लिखता है उस पर लिखता है कि तुम कैस रोज के होती है, तीन महीने तक इस message का वेट कर रही होती है, जब उस से message मिलता है, तो बहुत ही खुश हो जाती है फिरसे वह building से निकलती है और फिरसे उसे message देने के चल जाती है, जब वह message देकर गर आ रही होती है, तब उसे एक plant दिखता है इस पर बहुत ही beautiful fool होते है इसे देखकर उसे बहुत ही peaceful message होता है उसे नीन की हमेशा problem आती है पर अब ये fool देखकर उसे नीन आने लग जाती है natural sleep वो आज लेगी James को उसका message मिलता है उस पर लिखा होता है fine thank you और आप कैसे हो James भी उसे fine thank you लिखता है James को friend मिल चुका है तो उसे बहुत ही अच्छा रखता है वो English बोलती है तो एक कोई भी हो सकता है James जब wonder कर रहाता है तब उसे एक plant में कौन का plant उख गया है ये दिखता है ये बहुत ही खुश हो जाता है उसे कौन मिल चुके है और इससे वो noodles बना सकता है रोज को पता है कि James को कह चाहिए उसे noodles खाने होते है तो इसले एक delivery boy को call करती है उसे उस island पर जाकर वो delivery देने के लिए बोलती है उसे इस island तक पहुशने में बहुत ही दिक्कत होती है फिर वो पहुश जाता है James शुपा होता है उसके पास वो चला जाता है उसे कहता है कि एक औरत ने तुमारे लिए दिया है तीन different flavors के noodles रोज ने उसके लिए भेचे होते है जब इस delivery boy जाने लग जाता है तो अब James उसे रोग लेता है उसे कुछ कहता है और इस delivery boy फिर वहाँ से चला जाता है इस delivery boy फिर से रोज के पास आ जाता है हमें पता है कि रोज किसी के लिए भी दर्वाजा ने खोलती वह फिर जाने लग जाता है रोज फिर उसे रोग लेती है उसे कहती है कि क्या उसने कुछ बोला ये delivery boy कहता है कि उसने मुझे कहा कि ये जो noodles है ये उसका hope है ये उसकी आशा है उसे noodles खाने है इसी आशा पर वो जी रहा है ये फिर noodles का parcel रोज ले लिती है उसे बहुत ही tasty अब लगता है वो कहती है कि इसमें hope की taste है उसे भी अपने life में अब better करना होता है उसे भी hope पर जीना होता है अब वो दर्वाजा खोलती है अपनी mother वो कहती है कि मुझे कुछ street प्लान करने है कुंडिया वेगरा वो बुलवाती है और अपने room में ये प्लान करने लग जाती है वो फिर James को और एक message लिती है उसने जो भी किया था इसके लिए वो sorry कहती है James किनारे पर एक drawing निकालता है जिसे वो शाल से बच रहा है ऐसा वो डिपिक करता है वह समय तक वो स्टेर रहा है ऐसा वो pretend करता है उसे पता नहीं रोज कब देखेगी इसे वज़े से उसे बहुत time तक ये करना पड़ता है अब ज़रा time गुजर चुका है और उसने जो कौन को रोग किया था अब उसके पास बहुत सारे आ चुके है अब वो अपने लिए noodles बना सकता है कौन वो निकालता है इसे वो dough बनाता है इसे cut करता है और boil करकर इसे वो noodles बना लेता है अपना मसाले का जो packet था इसे वो इसमें डाल देता है यह जब वो test करता है तो वो रोने लग जाता है उसने जो भी सब decide गया था अब उसने पा लिया है रोज भी यह देखकर खुश होती है उसे congratulations करती है रोज जो होती है वो एक छोटे से compartment में सोती है जब रात होती है तब उसे यह छोटा पढ़ने लग गया है वो बाहर आती है और बाहर आकर सोती है एवरेटेज जेम्स के efforts देखकर अब रोज भी कुछ अच्छा करने के लिए इंस्पार हो चुकी है उसके जो भी सब insecurities थी लोगों से वो बात नहीं कर पाती थी अब ये भी वो कर रही है फ्यूचर अहर प्लान कर रही है और उसके comfort zone से अब वो बाहर आ रही है जेम्स जब अपने डग में बेठा हो होता है तो वो imagine करता है कि रोज से बात करना कैसा होगा वो उससे पूछेगा तुम कैसी हो उसका नाम क्या है वो कहा से है क्या वो कोरिया से है यसा वो wonder करता है और call पर वो बोड़ रहा है यसा pretend करता है वो फिर किनारे पर रिखता है कि तुम कौन हो उसे रोज के बारे में बहुत कुछ अब जानना है रोज बाटल लेती है और ब्रीज से वो फेकने वाली होती है पर वो एक करने पाती है दूसरे दिन जब जेम्स पूरा आइलन्ड धुनता है पर उसे बाटल कहीं भी नहीं मिलती रिजेक्शन का उसे दूख होता है और पुछता है कि क्यो क्यों उसने अपने आइडेंडिटी उसे नहीं बताई जब रात होती है तो रोज अपना कॉम्पेटर दिख रही होती है उसकी जो एबसेट होती है जिस पर वो सब फोटो जगरा लगाती है उसमें एक कॉमेंट में आ गया होता है कि ये जो करी है ये सब फेक है रोज ने अपना फेस भी किसी और औरत से निकाल कर अपने फोटो पर लगा आता है कॉमेंट में एक आदमी इस औरत को जानता है और उसकी जो भी सब कम्यूनिटी है अब इससे गालिया वेकरा देने लग जाती है रोज हमें फिर से डिप्रेस्टो कर जिस जगा पर वो सो रही थी वहाँ सोही होई दिखती है फिर हमें तुफान आयो हो दिखता है इस तुफान में जेम्स का जो डग होता है वो भी रिवर में चला जाता है उसे वो पकड़ कर रखने की बहुत ही कोशिश करता है पर वो करनी बाता जेम्स के सब चुकास वगरा थे वो सब अब मीट चुके है वो फिर अपने आप से कहता है यह बहुत ही कम था जो मैं पूछ रहा था पर नेचर उसे ये भी दे नहीं रहा है इसा उसे लगता है वो फिर शोर में रोज के लिए रिखता है कि भाड में जाओ थोड़ी दिर में वहाँ ओफिसस आते है यह जो आइलंड है इसको साफ करने के लिए वो वहाँ आय हुए होते है जैन से वहाँ से भागने लग जाता है उसे इसे आयलंड पर रुखना होता है क्योंकि यहां रोज का उसे मैसेज आता रहता है रोज से कॉंटेक्ट करने का यही एक लास तरीका उसके पास है इसलिए अब वो रेजिस्ट करता है वो सब इसके पीछे भागते है और उसे वो रिस्टिक कर लेते है रीट से भागते भागते बागते जाती है इस सिटी के दुसरी तरब तक वो पहुच जाती है फिर भी उसे जेमस ने मिल पाता जेमस एक बस्टॉब पर होता है उसे एक बस लेने के लिए आती है और इस बस में ho च्ड़ जाता है उसके पास जो wallet था उस wallet को scan करता है उसका credit card अभी भी काम कर रहा है यह देखकर उसे ज़रा सुकुन मिलता है कि वो अभी भी इस world में relevant है रोज figure out करती है कि James bus stop पर होगा बाक्ती बाक्ती वहाँ जाती है बस leave कर रही होती है इसी बस में James होता है वो उसके पीछे भाकती है पर यह बहुत ही आगे जली जाती है वो स्टीट पर ही रोने लग जाती है फिर से हमें एक alarm बचता हो दिखता है और यह civil defense cop का होता है हमें पता है कि जब भी यह alarm बचता है तो पूरी city freeze हो जाती है जो लोग चाहा होते है वो ही रूख जाते है अब जिस बस में James है वो भी रूख चुकी है रोज भागते भागते जाती है और बस में आ जाती है James को spot करती है और पहचान मिलेती है James उससे पूछता है कि तुम कौन हो और वो अपना नाम उसे बता देती है जब CD freeze होने का time खतम हो चुका है तो बस चैने लग जाती है रोज गिर रही होती है पर उसे James समा लेता है इन दोनों का हाथों में हाथ हमें दिखाई दिया गया है और अब ये साथ साथ रहने वाले है मूवी के last scene में हमें बस और moon दिखाया गया है वो moon के पाज आ रहे है एक दूसरे का साहरा अब उन्हें मिल चुका है यहां में आप बता चलता है अब मैं आपको इस movie के ending के बारे में इस characters के बारे में कुछ बताना चाहता हूँ James जो था एक corporate में पुरी धर्या किसी घुश चुका था और इससे उसके life बरबाद हो चुकी थी उको भी भी सही से job नहीं कर पाया relationship नहीं टिका पाया जब वो deserted island में आया तब उसे realize हुआ कि उसे जीने के लिए कितनी कम चीज़े लगती है उसे फिर से जीने के लिए hope आ गया उसे noodles खाने थे इसलिए उसने बहुत सार effort लिए उसे realize हुआ कि hard work और hope इन दोनों चीज़ों के सारे वो इस life से जुन सकता है survival क्या होता है इसका बड़ा experience हो से आया था इसके opposite character रोज थी उसके पास सब कुछ था पर फिर भी वो confined थी वो एक mentor block में थी और लोगों से बात नहीं कर पाती थी उसके साथ जब 3 साल पहले हदस हुआ था उसके बाद से वो पूरी tessness हो चुकी थी दुनिया को वो एक fake tribe जी रही है ऐसा वो दिखा रही थी जिस तरह से वो अकेली थी उसी तरह से James भी अकेला था अकेले बन पर वो उससे connect कर गए और इसके बाद उससे देखने लग गई वो life के प्रदी कितना positive है और कितना effort डाल रहा है यह देखकर वो भी inspire हो चुकी थी वो भी अपने life को अच्छा बनाना चाहती थी इन दोनों ने बहुत ही अच्छे से try किया पर फिर तूफान आ गया इस तूफान में रोज की real identity पूरे world को पैदा चल गए और जो James था उसके सब cause विगरा सब कुछ तबाओ गया उसे उस island से भी निकाला गया वो रोज से बात करना चाहता था रोज भी उस island पर रुखने के लिए उसके लिए एक hope थी पर वो भी उससे चीन लिया गया अब है एक दूसरे से मिलने पाएंगे इसी वज़े से सब insecurities इन्होंने अपने मन से निकाल ली रोज भागते भागते उसके पास आने लगी रोज इस building में रह रही थी उसी building में James जाना चाता था उसने अपने card से जब payment किया तो उसे बहुत ही अच्छा लगा क्योंकि इस world में वो अभी भी relevant है रोज इस world में रही रही है इसी वज़े से इस world में रहने का उसे hope मिल चुका है और हैं पता है James को life में कोई भी problem आई तो वो ऐसा डर कर भागेगा नहीं फिर से उस suicide करने का उसे मन में खयाल भी नहीं आएगा वो अच्छी दरह के से इससे डट कर लड़ेगा और फिर से अपने life एक track पर लाएगा रोज की जो भी सब insecurities थी ये James के वज़े से अब वो सब निकल चुकी है मुवे के लास में एक दूसरे का हाथ इनों ने धामा था अब वो लाइफ को एक दूसरे के साहरे के साथ जीने वाले हैं अगर आपको वीडियो चलागा तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा मैं बहुत सारी मुवेज लेकर आत रहता हूँ तो प्लीज इस चानल के सब्सक्राइब कर दीजे और बेल इडिवेशन आइकोन दाने मत भूलिएगा हम फिर से मिलेंगे और एक अम्रूर के साथ तब तक के लिए थैंक यू और आप अपने आपका खैल रखिया